श्री हरि।
जी अ, मेरा नाम निशा ठाकुर है और मैं बीए फाइनल ईयर की स्टूडेंट हूँ। तो अ, जैसे कि मतलब हमारे सात तारीख को पेपर अ, शुरू हो चुके थे तो उस वक्त हम अपने राइटर लेके आ रहे थे। तो मतलब अ, उस वक्त ऐसा तो कुछ वो तो है नहीं सर मतलब सुविधा हमके हमारे को मतलब दी जा रही है अच्छी सुविधा दी जा रही है। अ, थोड़े से इश्यूज़ हो चुके थे वो मतलब मैटर सॉल्व हो चुका है अच्छे से हमने अ, सर से बात की हुई थी इस बारे में प्रिंसिपल सर से। तो वो मैटर सॉल्व हो चुका है और मतलब सुविधा हमारे लिए हर एक चीज़ की है। अ, जी देखिए जैसे इश्यूज़ तो हुए थे मतलब परमानेंट राइटर के लिए तो वो मिसअंडरस्टैंडिंग थी वो क्लियर हो चुकी थी हमारे से सर से पहले से ही। तो जैसे ये बयानबाजी हुई थी विद्यार्थी परिषद से और मतलब उन, उन्होंने मतलब ये बयानबाजी की थी या फिर डीसी ऑफिस में ये मैटर पहुंचाया था तो ये हमारे अ, मतलब नॉलेज में नहीं थी ना ही हम हम उनसे प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से मिले थे और ना ही हमसे ये कॉलिंग पे बात हुई थी उनसी उनकी।
सुविधाओं की बात।
जी देखिए अपने आप में एक मतलब इसमें सुविधा है जैसे कि हम यहाँ पे फ्री एजुकेशन लेते हैं। जैसे एग्ज़ामिनेशन जो फ़ीस होती है वो भी हमारे से नहीं ली जाती और ना ही मतलब हम एडमिशन फ़ीस देते हैं। मतलब किसी भी प्रकार की कोई भी अ, मतलब फ़ीस हम यहाँ पे नहीं देते और अपनी मर्ज़ी से आ जा सकते हैं। और जो समस्या थी वो हमने सर को बता दी थी कि ऐसी ऐसी समस्या उसका सोल्यूशन निकल चुका है। जी। देखिए एक समस्या हमारी थी और मतलब उनको हमसे ये बात करनी चाहिए थी कि हम आपके लिए मतलब ये एक्शन ले रहे हैं। तो मुझे नहीं पता उन्होंने क्या सोच के ये किया है क्या नहीं। समस्या हमारी थी मैं चाहती थी कि उनको कि भई अगर मतलब वो हमारे से इस बारे में डिस्कस करते तो ये शायद उन्होंने राजनीति खेली है या क्या किया है वो तो हमें पता नहीं। पर ये दृष्टिहीनों के नाम पे ये सब बयानबाजी करना मुझे तो लगता है कि निंदा का मतलब बयान है। और ये कहना चाहूँगी कि नेक्स्ट टाइम उनको अगर हमारे लिए कुछ एक्शन भी लेना है तो हमसे पूछ के लें। वैसे हम खुद भी सक्षम हैं, हम अपनी समस्याओं को हम खुद भी रख सकते हैं। और यही कहना चाहूँगी कि वेरिफिकेशन करना एक बार।
इस छात्र संगठन ने इस प्रश्न को उठाया है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के पास, वो छात्र संगठन एक समर्पित और एक्टिव छात्र संगठन है। और मैं उनको बार बार रिपीट भी करता था कि आप एक डिसिप्लिन्ड ऑर्गेनाइजेशन है, पर पिछले कल जिस तरह से बिना वेरीफाई किए मेरे से बात किए, जब उन्होंने आगे एक किस्म से कंप्लेंट ही की, उससे मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ। और जहाँ तक राइटर के प्रश्न की बात है, मैं पाँच तारीख को, पाँच अप्रैल को आउट ऑफ स्टेशन गया था और ऑर्डर करके गया था मैं, ऑफिस ऑर्डर बॉयज़ हॉस्टल के वार्डन के नाम, कि वो बच्चों को जो दृष्टिबाधित और फिजिकली डिसेबल्ड बच्चे हैं उनके लिए ज़रूरत के अनुसार जब भी ज़रूरत होगी उस वक्त वो बच्चों को राइटर के लिए इनके इनको उपलब्ध करवाएं। और इस तरह के निर्देश और रिक्वेस्ट हमने जो एग्जामिनेशन में सुपरिटेंडेंट और डिप्टी सुपरिटेंडेंट है उनसे भी की थी। और मुझे दुख हो रहा है कि इसके बावजूद, क्योंकि मुझे भी समाचार पत्रों के माध्यम से पता चला कि महाविद्यालय में ऐसी घटना घटी है, जबकि वास्तविकता ये है कि जो खास कर नेत्र बाधित, जिनकी दृष्टि ठीक नहीं है, बच्चों की कमज़ोर है, उन बच्चों के लिए कॉलेज प्रशासन के द्वारा, इवन टीचर के द्वारा हेल्प करने की कोशिश की जाती है अपने संसाधनों के अनुसार। तो ऐसी घटना अगर वास्तव में घटित होती है, वो मेरे लिए ही और इस महाविद्यालय के प्रशासन के लिए शर्म की बात हो सकती है, जो वास्तविकता से परे है। बात बच्चों के साथ कि उनको राइटर प्रोवाइड नहीं किया गया या उनके साथ मिसबिहेव हुआ है, उसके बारे में बच्चों ने, जो प्रभावित बच्चे थे जिनके बारे में नाम लिया जा रहा था कि इनके साथ प्रताड़ना की गई है, उन्होंने अपनी इच्छा से अपने बयान कलमबद्ध भी किए हुए हैं, जो आप सबके समक्ष हैं। तो मैं चाहता हूँ ये महाविद्यालय काफ, काफ़ी बड़ा महाविद्यालय है, जो छात्र संगठन हैं और इवन जो पेरेंट्स हैं उनको महाविद्यालय के विकास के लिए, सर्वांगीण विकास के लिए अपना सहयोग देना चाहिए। महाविद्यालय प्रशासन से, स्पेशली प्रिंसिपल से गलतियां भी हो सकती हैं, उन गलतियों को उजागर सरेआम प्रेस में जाके उजागर करने से अगर प्रशासन से और प्रिंसिपल से बात कर ली जाए तो I think मुझे लगता है वो सही रास्ता हो सकता है। तो मैं तो निवेदन करना चाहूँगा छात्र संगठनों से कि भविष्य में अगर महाविद्यालय प्रशासन से कोई गलती होती है या कोई समस्या है, उसके लिए आप प्राचार्य से बात करें। उसके बाद अगर प्राचार्य के द्वारा आपकी सहायता नहीं की जाती है, आपके सुझावों को अनदेखा किया जाता है, तो आप फिर नेक्स्ट स्टेप लेने के लिए स्वतंत्र है, क्योंकि भारतवर्ष एक डेमोक्रेटिक नेशन है।